हेलो एवरीवन, फ्रेंड्स, आप सभी के सामने UP Police Constable की सिलेक्शन सीरीज चल रही है, जिसमें हम क्लास थर्ड डिस्कस कर रहे हैं। इसमें हम मेंटल एबिलिटी, मानसिक योग्यता से संबंधित सभी प्रश्न हल करेंगे। दोस्तों, यूपी पुलिस की पिछली परीक्षाओं में पूछे गए हैं ये मेंटल एबिलिटी से संबंधित प्रश्न हैं। लगभग 40 प्लस प्रश्न हम इस वीडियो में कवर करेंगे। अगर आपने अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सभी सब्सक्राइब कर लें और हमारी वेबसाइट है W W dot Naukri aspirant dot com, इस पर जाकर आप सभी विजिट कर सकते हैं। कुछ हमारे पेजेस हैं टेलीग्राम, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, यहाँ पर आप सभी हमें फॉलो कर सकते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, राष्ट्रपति पुलिस पदक कब अस्तित्व में आया था? एक मार्च उन्नीस सौ इक्यानवे, एक मार्च बानवे, एक मार्च उन्नीस सौ तिरपन या फिर चौवन। इसका राइट आंसर होगा एक मार्च उन्नीस सौ इक्यानवे। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब आप और आपका परिवार छुट्टियों पर हो तो विभाग आपको कुछ कामों में मदद के लिए तत्काल बुलाता है, आप क्या करेंगे? इसे नज़रअंदाज करेंगे, आने से इनकार कर देंगे, प्रबंधन करने करके जाने का प्रयास करेंगे, अपने वरिष्ठों पर चिल्लाएंगे। इसका राइट आंसर होगा प्रबंधन करके जाने का प्रयास करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा कानून आपराधिक मामलों में अपराध या निर्दोषता के निर्धारण में संबंधित है? भारतीय साक्ष्य अधिनियम, दंड प्रक्रिया संहिता, भारतीय दंड संहिता, किशोर न्याय। और इसका राइट आंसर होगा भारतीय साक्ष्य अधिनियम। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक ऐसी घटना घटित होती है जिसके लिए पुलिस की कार्रवाई की भारी आलोचना होती है। आपके व्यक्तिगत विचार आलोचकों से मेल खाते हैं, आपको करना चाहिए। सार्वजनिक रूप से आलोचकों से सहमत, पुलिस की कार्रवाई का सार्वजनिक रूप में बचाव, निजी तौर पर व्यक्तिगत विचार या अपने सहकर्मियों की खुलकर आलोचना। इसका राइट आंसर होगा निजी तौर पर व्यक्तिगत विचार व्यक्त करते समय सार्वजनिक रूप से पेशेवर तटस्थता बनाए रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में अवशिष्ट शक्तियों की प्राथमिक भूमिका क्या है? राष्ट्रपति के लिए विशेष रूप से शक्तियां आरक्षित करना, प्रधानमंत्री के लिए विशेष रूप से शक्तियां आरक्षित करना, किसी अन्य सूची में शामिल न किए गए मामलों से निपटना। और इसका राइट आंसर होगा किसी अन्य सूची में शामिल न किए गए मामलों से निपटना। नेक्स्ट क्वेश्चन, आप लगभग 12 घंटे से ड्यूटी पर हैं। आपको अपने क्षेत्र में एक सार्वजनिक विरोध के हाथ से निकल जाने के बारे में रेडियो संदेश मिलता है, आप क्या करेंगे? वहां जाकर स्थिति का जायजा लेंगे और इसे नियंत्रित करने के लिए ज़रूरी कदम उठाएंगे। ये इसका राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय दंड संहिता की धारा 146 के तहत दंगे के दोषी पाए गए व्यक्ति की अधिकतम सजा क्या होगी? एक वर्ष, दो वर्ष, पाँच वर्ष या फिर दस वर्ष? इसका राइट आंसर होगा एक वर्ष का कारावास। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्षेत्र के दो दुकानदारों के बीच किसी बात को लेकर विवाद हो गया है, आपको इसकी सूचना मिली थी और आप मौके पर पहुंच गए, अब आप क्या करेंगे? तो फ्रेंड्स, आप उनके विवादों को सुलझाने के लिए एक सूत्रधार के रूप में कार्य करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्टेशन पर एक रहस्यमयी पैकेज आता है, आप करेंगे जिज्ञासावश इसे तुरंत खोलिए, इसे नज़रअंदाज कीजिए, शायद यह कुछ भी नहीं, नहीं है। संभावित संदिग्ध पैकेजों के लिए प्रक्रिया का पालन कीजिए, पैकेज की जांच के लिए बिना इमारत खाली कर दें। इसका राइट आंसर होगा संभावित संदिग्ध पैकेजों के लिए प्रक्रिया का पालन कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान की किस सूची में रक्षा और विदेशी मामले जैसे राष्ट्रीय महत्व के मामले शामिल हैं? राज्य सूची, संघ सूची, समवर्ती सूची, अवशिष्ट शक्तियाँ। इसका राइट आंसर होगा संघ सूची। फ्रेंड्स, अगर आप यूपी पुलिस की तैयारी कर रही हैं तो हमारी वेबसाइट है W W dot Naukri aspirant dot com, यहाँ पर आप सभी विजिट कर सकते हैं। फ्री पीडीएफ और नोट्स के लिए गूगल प्ले स्टोर से Naukri Aspirant ऐप डाउनलोड अवश्य करें। यहाँ पर आप सभी को करंट अफेयर स्टडी मटेरियल देखने को मिलेगा। अगर आप किसी भी सब्जेक्ट के चाहते हैं सारे नोट्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपको डायल हंड्रेड पर एक आदमी की शिकायत आती है कि उसकी पत्नी उसे पीटती है और उसके साथ बुरा व्यवहार करती है। वह यह भी कहता है कि वह अपने बच्चों की देखभाल नहीं करती है। आप क्या करेंगे? तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा उसके घर जाकर स्थिति की जांच करेंगे और उसकी पत्नी को चेतावनी देंगे और उसके व्यवहार पर नियमित नज़र रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में समवर्ती सूची का उद्देश्य क्या है? केंद्र और राज्य दोनों सरकारों के कुछ नियमों विषयों पर कानून बनाने की अनुमति देना, केंद्र सरकार के लिए विषयों को विशेष रूप से आरक्षित करना, राज्य सरकारों के लिए विषयों को विशेष रूप से आरक्षित करना, किसी अन्य सूची में शामिल न किए गए मामलों का समाधान करना। इसका राइट आंसर होगा केंद्र और राज्य दोनों सरकारों को कुछ विषयों पर कानून बनाने की अनुमति देना। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपके थाना क्षेत्र में लड़कियों से छेड़खानी की सूचना बार-बार मिलने पर आप क्या कार्रवाई करेंगे? आप अपना पल्ला झाड़ लेंगे, तब तक इंतजार करेंगे जब तक कि लिखित शिकायत ना आ जाए, लड़कियों पर घर से बाहर ना निकलने का दबाव बनाएंगे, आप पता लगाएंगे कि छेड़छाड़ किसके साथ हुई है तथा घर वालों की मदद से उस आरोपी को पकड़कर उचित कार्रवाई करेंगे। इसका राइट आंसर होगा आप पता लगाएंगे कि छेड़छाड़ किसके साथ हुई है तथा घर वालों की मदद के उस आरोपी को पकड़कर उचित कार्रवाई करेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन, कोई व्यक्ति आपके सामने अप्रकाशनीय अपराध स्वीकार करता है तो आप क्या करेंगे? तो फ्रेंड्स, उन्हें एक आधिकारिक बयान प्रस्तुत करने के लिए प्रोत्साहित कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? प्राथमिक उद्देश्य होता है कि लोगों के कल्याण के लिए नीति निर्माण में राज्य का मार्गदर्शन करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपके क्षेत्र में शक्तिशाली व्यक्ति दबंग है जो गरीब लोगों का फायदा उठाता है और उनसे सुरक्षा राशि वसूल करता है, आप स्थिति को कैसे संभालेंगे? तो जनता को एकजुट होने के लिए प्रेरित करेंगे और उसके खिलाफ एफआईआर दर्ज करेंगे। इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा कानून बच्चों के खिलाफ यौन उत्पीड़न से संबंधित है? आईपीसी धारा तीन सौ चौवन, पॉश अधिनियम, पीसीपीएनडीटी अधिनियम, पॉक्सो अधिनियम। इसका राइट आंसर होगा पॉक्सो अधिनियम। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपको सूचना मिलती है कि एक व्यक्ति सड़क किनारे बेहोशी की हालत में पड़ा मिला है। जनता की मदद से अब उसे सिविल अस्पताल भर्ती कराया गया है, जहां उसकी मौत हो गई। अब आप क्या करेंगे? तो समान विवरण खाली वाली किसी गुमशुदा शिकायत की खोज करेंगे। यदि कोई मेल नहीं खाता है तो अज्ञात शव के लिए औपचारिक घोषणा करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, आप एक बहुत ही भावुक और व्यथित पीड़ित के साथ व्यवहार कर रहे हैं, आपको करना चाहिए। तो सहानुभूतिपूर्वक सुनिए और पीड़ित को आश्वस्त कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, आईपीसी की धारा 420 क्या बताती है? अपहरण, धोखाधड़ी और बेईमानी से संपत्ति के वितरण के लिए उत्प्रेरित करना, साइबर धमकी या समलैंगिकता। इसका राइट आंसर होगा धोखाधड़ी और बेईमानी से संपत्ति के विवरण के लिए प्रेरित उत्प्रेरित करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, अपराधियों की एक समूह धार्मिक स्थान पर छिपा है और बाहर नहीं आ रहा है, आप उन्हें कैसे पकड़ेंगे? तो चेतावनी देने के लिए स्पीकर वक्ताओं का प्रयोग करेंगे और उन्हें बाहर आने के लिए राजी करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, आप लगभग 10 घंटे से काम पर हैं। जैसे ही आप जाने वाले हैं, एक आदमी आपके पास आता है और आपसे अपने घर आने के लिए कहता है क्योंकि उसने एक चोर को पकड़ा है जो उसका कीमती नुकसान चुराने की कोशिश कर रहा है। तो आप क्या करेंगे? उसके साथ उसके घर जाएंगे और देखेंगे क्या मामला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, महिला जननांग जो विकृति का कार्य किस कानून के तहत निषिद्ध है? आईपीसी की धारा 326, पॉश अधिनियम, पीसीपीएनडीटी अधिनियम, उपरोक्त में से कोई नहीं। और इसका राइट आंसर होगा उपरोक्त में से कोई नहीं। यहाँ पर आप सभी देखेंगे इसका राइट आंसर एक बार।
नेक्स्ट क्वेश्चन, एक सार्वजनिक सहभागिता कार्यक्रम के दौरान एक व्यक्ति पुलिस के बारे में हानिकारक आरोप लगाकर आपको उकसाता है तो आप क्या करेंगे? तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा सार्वजनिक सेवा के प्रति अपनी प्रतिबद्धता पर जोर देते हुए उनकी चिंताओं को विनम्रता से संबोधित कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपके क्षेत्र में चोरी और रात में होने वाले अपराध बढ़ते ही जा रहे हैं। एक पुलिसकर्मी के रूप में आप अपने क्षेत्र में सांप्रदायिक सद्भाव बनाए रखने के लिए क्या करेंगे? तो फ्रेंड्स, उन इलाकों में रात में पेट्रोलिंग करेंगे जहां अपराध के मामले बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वापक औषधि और मनः प्रभावी पदार्थ अधिनियम का प्राथमिक फोकस क्या है? तो यह है नशीली दवाओं में संबंधित अपराधों को संबोधित करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, आप किसी ऐसे ग्रामीण क्षेत्र में तैनात हैं जहां जातिगत भेदभाव आदर्श है, यहाँ तक कि इसके शिकार लोग भी इसे सहजता से स्वीकार कर लेते हैं। ऐसी स्थिति में आप क्या करेंगे? जातिगत भेदभाव की बुराइयों के प्रति लोगों को जागरूक करेंगे और उनका सख्ती से लेकिन धीरे-धीरे पालन करने के नियम बनाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, आप ड्यूटी से बाहर रहते हुए और अपने सेवा शस्त्र के बिना किसी अपराध के गवाह हैं आप, तो क्या करेंगे? इसका राइट आंसर होगा स्पष्ट अवलोकन कीजिए और इसकी रिपोर्ट अधिकारियों को दीजिए। भारत में विकासात्मक परियोजनाओं के पर्यावरणीय प्रभाव मूल्यांकन को कौन सा कानून नियंत्रित करता है? आईपीसी की धारा 308, पॉश अधिनियम, पीसी पीएनडीटी अधिनियम, पर्यावरण प्रभाव आकलन। और इसका राइट आंसर होगा आपका पर्यावरण प्रभाव आकलन अधिसूचना। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपके क्षेत्र में एक राजनीतिक अभियान चल रहा है लेकिन आपको इसके बारे में ना तो राजनीतिक दल ना ही उम्मीदवार द्वारा सूचित किया गया है, आप क्या करेंगे? तो उन्हें इस तरह के अभियान आयोजित करने से रोकेंगे क्योंकि आपको पहले से सूचित नहीं किया गया है। फ्रेंड्स, अगर आप यूपी पुलिस की तैयारी कर रहे हैं तो हमारी वेबसाइट है W W dot Naukri aspirant dot com, यहाँ पर आप सभी विजिट कर सकते हैं। फ्री पीडीएफ और नोट्स के लिए गूगल प्ले स्टोर से Naukri Aspirant ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक अपराधी सशस्त्र और खतरनाक है लेकिन आप बैकअप की प्रतीक्षा कर रहे हैं, आप क्या करेंगे? तो आत्मसमर्पण करने के लिए अपराधी से बातचीत करने का प्रयास कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, आईपीसी की धारा 306 के अंतर्गत अपराध किससे संबंधित है? दहेज उत्पीड़न, धोखाधड़ी, आत्महत्या के लिए उकसाना, साइबर धमकी। और इसका राइट आंसर होगा आत्महत्या के लिए उकसाना। नेक्स्ट क्वेश्चन, आप एक दुकान पर खड़े हैं और अचानक आपके बगल में खड़ी गर्भवती महिला दर्द से चिल्लाने लगती है और कहती है कि उसे प्रसव पीड़ा हो रही है। ऐसी स्थिति में आप क्या करेंगे? उसे शांत करेंगे, एम्बुलेंस को बुलाएंगे और उसे अस्पताल ले जाएंगे और उसके परिवार के सदस्यों को सूचित करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में मुखबिरों को कौन सा कानून सुरक्षा प्रदान करता है? सूचना का अधिकार अधिनियम, भ्रष्टाचार भारतीय साक्ष्य अधिनियम। इसका राइट आंसर होगा विसलवोय संरक्षण आपका अधिनियम। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपने देखा कि एक साथी अधिकारी ड्यूटी के दौरान नशे में है, आप क्या करेंगे? तो आप करेंगे उन्हें तुरंत अपने पर्यवेक्षक की रिपोर्ट कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, रिहायशी इलाके में एक बंद इमारत है जिसके मालिक वहां नहीं रहते। कुछ व्यक्ति आपके पास आए और शिकायत कर रहे हैं कि रात में कुछ युवा लड़के वहां शराब पीने आते हैं और छत पर शोर मचाते हैं। ऐसी स्थिति में आप क्या करेंगे? तो रात में उस जगह का दौरा करेंगे और लड़कों को रंगे हाथों पकड़ेंगे और उन्हें हंगामा करने के लिए गिरफ्तार करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूचना का अधिकार अधिनियम का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? सरकार में पारदर्शिता और जवाबदेही सुनिश्चित करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, देर रात एक व्यक्ति आपके घर की घंटी बजाता है और आपसे मदद मांगता है। एक पुलिस कर्मचारी के रूप में आप क्या करेंगे? उसकी मदद के लिए साथ चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में वन्यजीव संरक्षण और संरक्षण को किस कानून के तहत संबोधित किया गया है? तो भारतीय वन अधिनियम के तहत किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गैर कानूनी गतिविधियों को नज़रअंदाज करने के लिए आपको रिश्वत की पेशकश की जाती है, आपको करना चाहिए। क्या करेंगे आप? रिश्वत स्वीकार करेंगे या रिश्वत की पेशकश करने वाले व्यक्ति के हिंसक तरीके से सामना कीजिए, प्रस्ताव को अस्वीकार कीजिए या फिर रिश्वत लेने का नाटक कीजिए। इसका राइट आंसर होगा प्रस्ताव को अस्वीकार कीजिए और इसकी सूचना अपने वरिष्ठ को दीजिए। तो फ्रेंड्स, ये थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर करना और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फ्रेंड्स, कुछ हमारे हैं टेलीग्राम पेजेस, पेजेस, फेसबुक, इंस्टाग्राम, यहाँ पर आप सभी हमें फॉलो कर सकते हैं। Thanks for watching.